आज इस वीडियो आपके लेकर आया twenty lightning mind blowing and behind the scene facts about Black Adam movie. Like क्या आपको पता है कि इस मूवी के स्टार्टिंग में एड्रियाना को जिस नेकलेस के साथ दिखाया जाता है तो इसी सेम नेकलेस को पास्ट में एडम की वाइफ ने भी पहना होता है, उसकी डेथ से बिल्कुल पहले। और इस सीन में एड्रियाना कहती भी है कि ये नेकलेस उसकी फैमिली की विरासत है। तो ऐसा हो सकता है कि एड्रियाना black adam की वाइफ की फैमिली लाइन से बिलोंग करती हो। नंबर टू, वेल नॉर्मली क्या होता है कि मूवीज में एक्टर्स के मस्कुलर फिजिक्स को दिखाने के लिए बॉडी डबल्स का यूज किया जाता है, बट इस मूवी में बिल्कुल उल्टा किया गया था, क्योंकि रॉक के फिजिक को तो आप सभी जानते ही हैं, तो इसलिए पास्ट में जब एडम को उसकी ह्यूमन फॉर्म में दिखाया जाता है तो इन सीन्स के लिए बेंजामिन पैटरसन को as a body double use किया गया था, ताकि एडम की स्लिम डाउन अपीयरेंस को दिखाया जा सके, जिसके बाद में dwayne johnson का चेहरा इनकी बॉडी पर लगाया गया था। और इसके साथ ही आगे आपको पता चलेगा कि henry cavill को dcu में वापस लाने के लिए dwayne johnson को क्या क्या करना पड़ा था। और इस कैमियो के दौरान henry cavill ने ब्लैक superman सूट की बजाय इस ब्लू एंड रेड सूट को क्यों पहना था। So let's move on with fact number three. Super hero movies में जब कॉस्ट्यूम्स की बात आती है तो उनमें एक्टर्स की मसल्स एंड बॉडी कट्स को दिखाने के लिए बहुत ही ज़्यादा पैडिंग का यूज़ किया जाता है, जो कि सिमिलर black adam के सूट के साथ भी किया गया था। बट रॉक की अपनी खुद की बॉडी इतनी बड़ी है कि उसे किसी भी तरह की पैडिंग की कोई भी जरूरत नहीं थी। इसके बाद dwayne johnson ने इस सूट में से पैडिंग को हटाकर इसे पहना था। और इसके बाद इस मूवी में दिखाया गया black adam का ये फिजिक, ये बॉडी कट्स रॉक की रियल बॉडी थी। नंबर फोर, जब मूवी में black adam की फर्स्ट अपीयरेंस होती है तो उस टाइम हमें बहुत ही ग्रूसम डेथ देखने को मिलती हैं, और इसी वजह से इस मूवी को ओरिजिनली आर रेटिंग दी गई थी, क्योंकि इसमें ऐसे ही और भी बहुत से gruesome and violent death scenes डाले गए थे। बट इस मूवी को पीजी थर्टीन रेटिंग देने के चक्कर में most of the R rating scenes को हटा दिया गया था। बट शायद हमें फ्यूचर में इस मूवी का आर रेटेड वर्जन भी देखने को मिल सकता है, who knows. Number five, well अगर कॉमिक्स की बात करें तो उसमें black adam एक प्योर villain है, क्योंकि कॉमिक्स में इस कैरेक्टर ने अपनी वाइफ की डेथ का बदला लेने के लिए दो मिलियन इनोसेंट पीपल्स को मार दिया था, जिससे कि ऑलमोस्ट वर्ल्ड वॉर थ्री शुरू हो चुका था। और इसके अलावा भी कॉमिक्स में black adam ने बहुत ही बुरे काम किए हुए हैं, बट इस मूवी की स्टोरी को एक specific comic justice society of America से लिया गया है, जिसमें black adam justice society के साथ मिलकर एक एंटी हीरो कैरेक्टर की तरह काम करता है, जो कि आजकल एक ट्रेंड सा बन चुका है, क्योंकि कई प्रीवियस मूवीज में भी मेजर villain कैरेक्टर्स को एंटी हीरोज की तरह रिप्रेजेंट किया गया है। नंबर सिक्स, और अगर अब black adam की इविलनेस की बात हुई है तो इसमें में कॉमिक्स के एक बहुत ही मेजर इवेंट को चेंज किया गया है, जिससे कि black adam की ओरिजिन ही चेंज हो जाती है, क्योंकि मूवी में हमें दिखाया गया है कि जो पावर्स होती हैं तो वो एक्चुअल में एडम के लड़के रूट को मिलती हैं, जिसके बाद वो उन्हें अपने डैड एडम को दे देता है। बट कॉमिक्स में ऐसा नहीं हुआ था, क्योंकि कॉमिक्स में ये पावर्स एक्चुअल में एडम के भतीजे अमन को मिलती हैं, जिसे मारकर एडम उससे इन पावर्स को लेता है, जिससे कि black adam की प्योर इविलनेस का भी पता चलता है। नंबर सेवन, black adam movie में हमें वो मूवमेंट देखने को मिली है जिसका हम सब बहुत ही बेसब्री से इंतजार कर रहे थे, और वो है superman का रिटर्न henry cavill के साथ। और ये पॉसिबल हुआ है सिर्फ dwayne johnson की वजह से, जिन्होंने इस आइडिया को सबसे पहले फॉर्मर dc हेड वाल्टर अमेंडा को पिच किया था, जिन्होंने superman को इस मूवी में दिखाने से मना कर दिया था। जिसके बाद dwayne johnson को डायरेक्टली वार्नर ब्रोस एग्जीक्यूटिव्स के पास जाना पड़ा था, जिन्होंने रॉक के superman वाले आइडिया को प्रूव किया था। और यहीं से dwayne johnson के स्टार पावर का भी पता चलता है, एंड thanks to rock, जिसके बाद हमें इस मूवी में देखने को मिला henry cavill as a Superman. Number eight, well shazam की तरह black adam की पावर्स भी shazam बोलने के बाद ही काम करती है, जो कि मूवी देखने के बाद बहुत ही लोगों को कंफ्यूजिंग लगा होगा। और हालांकि इन दोनों कैरेक्टर्स की पावर्स की ओरिजिन एक है, बट इन दोनों के केस में shazam का मीनिंग बिल्कुल डिफरेंट है, क्योंकि shazam को उसकी powers Greek gods, the wisdom of Solomon, the strength of Hercules, the stamina of Atlas, the power of Zeus, the courage of Achilles and the speed of Mercury से मिलती हैं, जिन्हें मिलाकर बनता है shazam. बट black adam को उसकी पावर्स बिल्कुल different gods, Shu the god of air, Hashep the god of strength, Amon the king of gods, Jehuti the god of wisdom, Anpu the conductor of dead and Menthu the god of war से मिलती है, जिन्हें मिलाकर बनता है shazam. तो चाहे इन दोनों ही कैरेक्टर्स की पावर सेम वर्ड से क्यों ना आती हो, बट दोनों का मीनिंग एंड पावर्स बिल्कुल ही डिफरेंट है। नंबर नाइन, मूवी के स्टार्टिंग में एड्रियाना black adam को उसकी 5000 सालों की कैद से आजाद करती है। तो एक्चुअल में ये इवेंट dc की न्यू 52 जस्टिस लीग कॉमिक से इंस्पायर्ड था, जिसमें एमोन black adam को रेजरेक्ट करने के चक्कर में मारा जाता है, जिसको बाद में एड्रियाना रिवाइव करती है। और साथ ही कॉमिक्स में एमोन एड्रियाना का भाई होता है, जिसको इस मूवी में उसके बेटे के रोल में दिखाया गया है। नंबर टेन, वेल जब इस मूवी में superman का रिटर्न कंफर्म हुआ था तो उस टाइम henry cavill को अब तक dcu में दिखाए गए सभी superman सूट्स में से एक को चुनने के लिए कहा गया था कि वो एज ए superman कौन से सूट में वापसी करना चाहेगा, जिस पर henry cavill ने मैन ऑफ स्टील मूवी वाले superman सूट को चुना था, क्योंकि henry cavill के अकॉर्डिंग वो इस सूट से बहुत ही इमोशनली अटैच्ड हैं और वो एक बार फिर इस सूट को पहनकर इस मोमेंट को एंजॉय करना चाहते थे। Number eleven, black Adam movie में justice society ऑफ अमेरिका को इंट्रोड्यूस किया गया था, जिसमें हमें बिल्कुल ही न्यू कैरेक्टर्स देखने को मिले हैं और इन सभी कैरेक्टर्स के साथ कई स्पिन ऑफ मूवीज को लेकर भी बात चल रही है। और आप इन सभी कैरेक्टर्स में से किसकी सोलो मूवी देखना पसंद करोगे मुझे नीचे कमेंट्स में जरूर बताना, क्योंकि अगर मैं पर्सनली बात करूँ तो मैं doctor fate and justice society of America की सोलो मूवीज को देखना जरूर पसंद करूंगा, स्पेशली doctor fate. Number twelve, well अगर मैं अपनी बात करूँ तो dr fate का कैरेक्टर इस मूवी का मुझे सबसे जबरदस्त कैरेक्टर लगा है, जिसे pierce brosnan ने प्ले किया है, जिन्हें आप सब जेम्स बॉन्ड के रोल से जानते होंगे। और इस मूवी में dr fate को प्ले करने के लिए एक्टर pierce brosnan को मोशन कैप्चर सूट पहनना पड़ा था, जिसको ब्रोसनन ने बहुत ही एम्बेरसिंग एक्सपीरियंस बताया है। और हालांकि dr fate का कैरेक्टर इस मूवी में मारा गया हो, बट dwayne johnson के अकॉर्डिंग ये कैरेक्टर हमें अपकमिंग dc मूवीज में भी देखने को मिलेगा। नंबर थर्टीन, मूवी में एडम एंड justice society के फर्स्ट फाइट के time atom smasher black Adam को अपनी जाइगेंटिक फिस्ट की मदद से मारने में कामयाब होता है। बट मूवी के एंड में यही कैरेक्टर एडम के साथ ज्यादा फ्रेंडली बिहेवियर दिखाता है और फिर से टीम अप करने के लिए भी कहता है। तो एक्चुअल में पूरा कॉन्सेप्ट कॉमिक्स से इंस्पायर्ड था, क्योंकि कॉमिक्स में भी Black Adam and Atom Smasher as enemies की तरह मिलते हैं, बट बाद में इन दोनों के बीच बिल्कुल भाइयों जैसा रिलेशनशिप हो जाता है। तो कॉमिक्स और मूवी के सीन को ध्यान में रखते हुए Black Adam and Atom Smasher का टीम अप हमें फ्यूचर में भी देखने को मिल सकता है। नंबर 14, सबैक को हराने के बाद जब black adam थ्रोन पर बैठता है तो ये सीटिंग पोज इंस्पायर्ड था black adam के इस आइकॉनिक कॉमिक बुक पोस्टर से, जिससे कि इस मूवी का ये पोस्टर भी इंस्पायर्ड है। Number 15, hawkman actor Aldis Hodge ने इस मूवी में अपनी इस बॉडी को बनाने के लिए dwayne Johnson को एज ए जिम मोटिवेशन के तौर पर यूज किया था, क्योंकि अगर आप the rock को इंस्टाग्राम पर फॉलो करते होंगे तो आप सभी को पता होगा कि ये बंदा लगातार अपने वर्कआउट एंड ट्रेनिंग वीडियोस को इंस्टा पर शेयर करते रहता है। तो इसी चीज को एज ए मोटिवेशन की तरह यूज करते हुए एल्डिस होग ने अपने सुपर हीरो फिजिक को बनाया था। नंबर 16, मूवी में जब cyclone को इंट्रोड्यूस किया जाता है तो उस टाइम उसने एक मंकी बैकपैक पहना होता है, जो कि नोट था कॉमिक्स को, क्योंकि कॉमिक्स में भी cyclone के पास फ्रैंकी नाम का एक पेट मंकी होता है। नंबर 17, वेल इस मूवी में दिखा है कि cyclone एंड atom smasher के कैरेक्टर्स ओरिजिनल सुपर हीरोज नहीं होते, क्योंकि दोनों ही कैरेक्टर्स अपने अपनी सुपर हीरो फैमिलीज की लेगेसी को आगे बढ़ाने के लिए सुपर हीरोज बने होते हैं। क्योंकि जब हमें cyclone को इंट्रोड्यूस किया जाता है तो उस टाइम उसकी आइडेंटिटी इंफॉर्मेशन में उसका नाम रेड टोर्नेडो लिखा होता है, जो कि हिंट था cyclone की mom and original red tornado को। तो दूसरी तरफ atom smasher के इंट्रोडक्शन के टाइम हमें ओरिजिनल atom smasher को भी दिखा दिया जाता है, जिसे एक्टर हेनरी विंकलर ने प्ले किया था। नंबर 18, मूवी में जब Cyclone and Atom Smasher first time मिलते हैं तो उस टाइम ये दोनों एक दूसरे की पावर्स के बारे में बात करते हैं, जिस पर cyclone अपनी पावर्स के बारे में बताते हुए कहती है कि उसे पावर्स किसी एक्सपेरिमेंट की वजह से मिली हैं, क्योंकि किसी मैड साइंटिस्ट ने उसे किडनैप करके उस पर एक्सपेरिमेंट किए थे। तो यहाँ पर cyclone उस साइंटिस्ट का नाम तो नहीं लेती, बट ये नोट था dc villain टीओ मोरो को, जो कि dc के one of the major villains में से एक है, और शायद ये कैरेक्टर हमें फ्यूचर dc मूवीज में भी देखने को मिल सकता है। नंबर 19, फाइनल फाइट के टाइम जब dr fate को एक्शन में दिखाया जाता है तो उस time doctor Fate Injustice 2 video game के दो स्पेल्स को यूज करता है, जिनमें से फर्स्ट टाइम सबैक को रोकने के लिए dr fate एक जाइंट एग को सबैक के ऊपर गिराता है, जो कि इनजस्टिस 2 वीडियो गेम से इंस्पायर्ड था। एंड सेकंड, जब फाइट के दौरान dr fate एडम को उसके सेल से जुड़ाने के लिए एक छोटा सा मैजिक परफॉर्म करता है, तो ये सीन भी इसी वीडियो गेम से इंस्पायर्ड था। नंबर 20, हालांकि black adam movie आज हमें 2022 में देखने को मिली है, बट dwayne Johnson इस कैरेक्टर से पिछले 15 सालों से जुड़े हुए हैं। I mean black Adam को प्ले करने के लिए रॉक को 15 साल तक वेट करना पड़ा है, क्योंकि साल 2007 में dwayne Johnson इस कैरेक्टर को प्ले करने के लिए साइन किया था, जिसको ऑफिशियली अनाउंस किया गया था साल 2014 में। जिसके बाद black adam की फर्स्ट अपीयरेंस shazam के इस डिलीटेड सीन में होनी थी, जिसको कट करके black adam को बाद में इस प्रॉपर मूवी में इंट्रोड्यूस किया गया है। तो ये थे black adam movie से जुड़े 20 lightning mind blowing and behind the scene facts. और अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक एंड शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर ही देना। और इस वीडियो कौन सा फैक्ट आपको सबसे बढ़िया लगा मुझे नीचे कमेंट्स में जरूर बताना। तो मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye, peace.